अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को KNOWLEDGE 4 CARE। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Regulax Forte Tablet के बारे में। अब इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे यूज़ करना है, क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो ये जो Regulax Forte Tablet हैं ये आपको 85 रुपीज़ में 40 टैबलेट मिलती हैं। तो देखिए समय के अनुसार प्राइस बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। अब ये जो है Charak Pharma वालों की है, काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इस Regulax Forte Tablet को कहाँ से ख़रीदना है, तो देखिए इसको आप ऑनलाइन खरीद सकते हो डिस्काउंट के साथ। अब उसकी लिंक जो है मैं नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे भी मंगा सकते हो। अब ये जो है 100% वेजिटेरियन है और कोई भी इसमें हार्मफुल केमिकल यूज़ नहीं हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, मतलब सभी लोग इसको ले सकते हैं। अब बात करें इंग्रेडिएंट के बारे में, इस Regulax Forte Tablet में क्या-क्या है या किन-किन चीज़ों से ये मेडिसिन टैबलेट बनाई गई है। अब इसमें है जायफल, Bhringraj, Shuthi, निसोट, इस प्रकार से इंग्रेडिएंट हैं जो कि एक प्रकार से नेचुरल इंग्रेडिएंट हैं जिससे ये जो है टैबलेट बनाई गई है। अब बात करें इसके फ़ायदे के बारे में, तो देखिए ये जो मेडिसिन बनाई गई है मेनली आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए। अगर आपको इनडाइजेशन की शिकायत है, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम सही नहीं रहता है, तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हो। अब जैसे कि आपको kabz होता है, Constipation होता है, gas की शिकायत है, acidity की शिकायत है, या फिर आप खाना खाते हैं तो उसके बाद आपको उल्टी जैसा लगता है, खाना सही तरीके से नहीं पचता है। और कई बार ऐसा भी होता है कि अगर आपको खाना सही तरीके से नहीं पचे ना तो उल्टी भी हो जाती है, तो उस कंडीशन में काफ़ी फ़ायदेमंद मेडिसिन है ये। इसके अलावा अगर आपका पेट फूलता है, पेट फूलने की शिकायत है, और देखिए एक चीज़ मैं इधर बताना चाहूँगा, अगर आपको kabz बना रहता है और बहुत लंबे समय तक अगर आपको kabz Constipation रहता है ना, तो वो बाद में पाइल्स में कन्वर्ट हो सकता है, मतलब आपको बवासीर भी हो सकता है। तो आप कोशिश करिए कि kabz आपको ज़्यादा लंबे समय तक ना रहे, और उस कंडीशन में काफ़ी फ़ायदेमंद ये जो है Regulax Forte Tablet है। तो इधर जो इसके मेन मेन फ़ायदे थे उनके बारे में बता दिया है। मेनली ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए है, खाने को सही तरीके से पचाने के लिए है। अब बात करें डोज के बारे में कैसे लेना होता है, तो 1 से 2 टैबलेट आप एक दिन में एक ही बार लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और रात में जो है आप सोने से पहले ले लीजिए, सोने से पहले 2 टैबलेट ले लीजिए। तो देखिए पहले तो आप एक टैबलेट लेना, अगर एक से फ़ायदा नहीं मिलता है तो उस कंडीशन में फिर आप 2 टैबलेट कर देना, क्योंकि हमारी प्रॉब्लम और बीमारी के अनुसार डोज डिसाइड होते हैं। अब इसको सोने से पहले ले ले तो आपका सुबह जो है दूसरे दिन सुबह आपका पेट साफ़ हो जाएगा और आपको जैसे कि gas, kabz इस टाइप की प्रॉब्लम नहीं होगी। और इसको आप अगर हल्के गुनगुने पानी के साथ लेंगे ना तो और अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको।
अब देखिए मेल फीमेल कोई भी इसको ले सकते हैं, बच्चों के लिए मेडिसिन नहीं है और प्रेगनेंसी में लेडीज़ों को लेना है तो डॉक्टर की सलाह से ही, क्योंकि प्रेगनेंसी में अपनी मर्जी से कोई भी मेडिसिन हमको नहीं लेना चाहिए। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो इसका साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी आपको जैसे कि दस्त लगने लगते हैं इसको लेने के बाद, तो आप एक काम कर सकते हैं, इसका डोज कम करिए, एक टेबलेट लीजिए या फिर इसको बंद कर दीजिए। हालांकि इसके साइड इफेक्ट एकदम ना के बराबर है, लेकिन कई बार होता है या ओवरडोज में कोई मेडिसिन हो जाती है, कुछ भी चीज़ ओवरडोज में हो जाए तो इस टाइप के साइड इफेक्ट मतलब आपके पेट में दिक्कत, दस्त वगैरह ऐसे लगने लगते हैं। अब इसके साथ कोई दूसरी मेडिसिन आप ले रहे हैं तो ले सकते हैं या नहीं, तो देखिए कोई भी आप पेट की गोली या कोई laxative गोली या मेडिसिन सिरप ले रहे हैं तो वो नहीं लेना है, नहीं तो आपका पेट ज़रूर ख़राब हो जाएगा। हाँ, इसके अलावा कोई बीपी की, डायबिटीज़ की, एंटीबायोटिक कोई भी मेडिसिन चल रही है तो उसके साथ इसको ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब कब तक लेना है तो ये तो डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। आप लंबे समय तक ना लें। अगर आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है तो इसको लेना बंद कर दें और भविष्य में फिर से ऐसा होता है तो आप फिर से इस मेडिसिन या टैबलेट को लेना चालू कर सकते हैं। अब देखिए रिजल्ट के बारे में बात करें कब तक फ़ायदा मिलेगा, तो देखिए दो से तीन दिन में ही आपको इसका फ़र्क या फ़ायदा नज़र आने लगेगा। और रिजल्ट डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन, हर किसी पे अलग-अलग रिजल्ट आता है। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि जैसे कि आप बाहर शादी पार्टी में जाते हैं, बाहर का खाना खाते हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि हम बाहर का खाना खा लेते हैं, ज़्यादा खा लेते हैं तो पेट ख़राब होने के चांसेस होते हैं या फिर इनडाइजेशन की शिकायत हो सकती है, तो उस कंडीशन में इसको ले लें। अगर आपको कभी-कभी ऐसा होता है तो, बाकी अगर आपका पेट ठीक है तो आप इसको ना लें। तो ये तो आपको समझना पड़ेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस भी देना चाहूँगा अगर आप ये Regulax Forte Tablet लेते हो तो। देखिए आप अल्कोहल, स्मोकिंग ये सब ना करें, ये सब बेकार होता है हेल्थ के लिए। इसके अलावा जंक फूड ना खाएं, फास्ट फूड ना खाएं, बहुत ज़्यादा ऑयली फ्राई, मसाले वाला खाना, बाहर का खाना पीना ये सब ना करें अगर आपका पेट में दिक्कत है, पेट सही नहीं रहता है तो। इसके अलावा आप हेल्दी डाइट लें, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखें, सलाद खाएं, फाइबर वाला खाना खाएं, पानी ज़्यादा पीजिए, एक्सरसाइज करिए। एक्सरसाइज के लिए टाइम नहीं मिलता है तो वॉकिंग करिए या फिर योगा करिए। इससे हमारी हेल्थ, हमारा पेट या डाइजेस्टिव सिस्टम काफ़ी अच्छा होता है। तो इधर आप मेरी एडवाइस फॉलो करिए और आप इस Regulax Forte Tablet को भी ले सकते हैं। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में KNOWLEDGE 4 CARE।